Hello students, कैसे हो आप सभी। मैं ritesh kumar आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Easy Physics में। स्टूडेंट्स, आज हम class 6 ncert maths basic geometrical idea chapter 4 और एक्सरसाइज 4.1 का क्वेश्चन नंबर 6 डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 6 में हमें एक लाइन दी गई है, इस लाइन पे 5 पॉइंट्स है, क्यू, एम, ओ, एन और पी। इस लाइंस के रिगार्डिंग हमें फोर्टीन, इलेवन पॉइंट्स दिए गए हैं और इन पॉइंट्स को पढ़ के हमें बताना है भाई ये ट्रू है या फॉल्स है। तो फर्स्ट पॉइंट है Q M N O P are points on the line M N. हमें पूछा गया है क्या भाई क्यू, एम, ओ, एन और पी ये पॉइंट्स लाइन एम एन पे है। तो लाइन एम एन, एम एन कौन सी है स्टूडेंट्स? लाइन एम और एन ये है, आगे बढ़ रही है ये लाइन, तो M N points, M N line पे ये सभी पॉइंट्स प्रेजेंट है, तो ये ट्रू है स्टूडेंट्स। इससे आगे वाला क्या कह रहा है, M N M O N, 3 points हमारे पास, एक एम, एक ओ और एक एन है। Are points on line segment M N. भाई पूछ रहा है ये क्या ये पॉइंट्स है जो लाइन सेगमेंट एम एन पे है। तो स्टूडेंट्स जब हम देखते हैं एम एन, एम से लेके एन तक ये एक लाइन सेगमेंट है, लाइन सेगमेंट को रेखा खंड बोलते हैं, इसका रेखा का एक लाइन का एक पार्ट है, तो लाइन सेगमेंट है एम एन। तो एम ओ एन ये सभी points line segment M N पे है, तो ये बात भी ट्रू है। इसके बाद ये कह रहा है M and N are end points of line segment M N. Line segment M N के दो एंड पॉइंट्स है और कौन कौन से वो एम और एन। तो जब हम देखते हैं इस डायग्राम को तो एम और N line segment M N के एंड पॉइंट्स है और ये भी ट्रू है। इसके बाद में है O and N are end points of line segment O P. पहले तो हमें लाइन सेगमेंट ओ पी देखना चाहिए, तो लाइन सेगमेंट ओ पी यहाँ से यहाँ तक का लेके जो हिस्सा है, ये एरिया है, ये लाइन सेगमेंट ओ पी है। तो ये क्या कह रहा है, O and N are end point of line segment O P. O और एन लाइन सेगमेंट ओ पी के एंड पॉइंट है, जो कि फॉल्स है, क्योंकि लाइन सेगमेंट ओ पी के एंड पॉइंट्स ओ और पी है, तो इसको बोलेंगे हम फॉल्स। इससे आगे वाला क्या कहता है, M is one of the end point of line segment O Q. Line segment O Q यहाँ से लेके यहाँ तक का जो हिस्सा है वो है लाइन सेगमेंट ओ क्यू।
तो line x segment O Q में क्या कह रहा है ये, M is one of the end point. दो एंड पॉइंट्स होते हैं किसी भी लाइन सेगमेंट के, एक है ओ और ए है, एक है क्यू। ये कह रहा है M is one of the line end point, M है वो दोनों में से एक एंड पॉइंट है जो कि फॉल्स है, तो ये हमारा हो जाएगा फॉल्स। इससे आगे वाला है M is point on ray OP. M कोई पॉइंट है जो रे ओपी पे है। रे क्या होती है स्टूडेंट्स, जिसका एक पॉइंट तो फिक्स होता है और दूसरे पॉइंट से जो लगातार आगे बढ़ती है उसको बोलते हैं हम रे। तो ये कह रहा भाई एम रे ओपी पे कोई पॉइंट है, M is point on ray OP, लेकिन रे ओपी तो यहाँ से लेके और आगे बढ़ रही है पी पॉइंट से, एम पॉइंट तो एम एन लाइन पे है, तो ये भी फॉल्स हो जाएगा हमारा। अब आगे वाला है ray OP is same as ray O M. एक रे है हमारे पास ओपी और एक रे है ओ एम। ओपी का इनर्शियल पॉइंट ओ है और पी पॉइंट से आगे बढ़ रही है। ओ एम का इनर्शियल पॉइंट ओ है लेकिन एम पॉइंट से आगे बढ़ रही है। दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है तो ये सेम नहीं है, तो ये क्या आ जाएगा, फॉल्स। इससे आगे वाला है ray O M is not opposite to ray O P. Ray O M is not opposite to ray O P. जो रे ओ एम है वो ओ पॉइंट से आगे बढ़ रही है और जो ओ पी है वो पी पॉइंट से आगे बढ़ रही है। ये कह रहा है ये दोनों अपोजिट नहीं है, लेकिन जब हम देखते हैं तो रे ओ एम और रे ओ पी दोनों अपोजिट रे है, तो ये भी पॉइंट फॉल्स है। Ray O P is different from ray O Q P. Ray O P, O P ये रे है, ये डिफरेंट है किससे, क्यू पी से, बिल्कुल डिफरेंट है, क्योंकि इसका तो जो इनर्शियल पॉइंट है ओ पी का वो है ओ और क्यू पी का इनर्शियल पॉइंट है जो वो है क्यू, तो ये क्या है, ट्रू है। इससे आगे वाले की जब बात करते हैं, O is not a inertial point of O P. O P ray है ये, तो ओ क्या है, ओ इनर्शियल पॉइंट है। मान लिया ओ यहाँ पे है और पी ये हो गया, तो ओ पी जो रे है ये उसका ओ इनर्शियल पॉइंट है, मतलब शुरुआत का बिंदु है, तो ये क्या है, फॉल्स है, क्योंकि ओ इनर्शियल पॉइंट है लेकिन ये कह रहा नहीं है। N is the inertial point of ray N P and N M. N inertial point है रे एन पी और एन एम का, ये ट्रू है, क्योंकि जो रे एन पी है वो एन पॉइंट उसका फिक्स और पी पॉइंट से आगे बढ़ रही है, और रे जो एन एम है हमारे पास उसका एन पॉइंट फिक्स है और एम पॉइंट से वो आगे बढ़ रही है। स्टूडेंट्स, आज के वीडियो लेक्चर में करेंगे हम इतना ही।
बाकी जो क्वेश्चंस रहते हैं एक्सरसाइज 4 पॉइंट के क्वेश्चन, इससे आगे वाले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो आशा है आपको लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको अच्छे से समझ में आया है तो एक अच्छा सा कमेंट कीजिए, और आपको नहीं समझ में आया तो आप अपनी क्वेरी कमेंट भी कर सकते हैं। तो पूरा लेक्चर सुनने के लिए आपका धन्यवाद। Thanks a lot for watching this video.